जय हिंद। देखिए, China का एक इतिहास रहा है कि वो एक कम्युनिस्ट कंट्री है और अपने देश के अंदर हो रहे विद्रोहों को दबाने के लिए अपनी जनता को मीडिया से दूर रखता है और विदेशी आक्रमण या किसी छोटे मोटे लड़ाई का सहारा लेता है ताकि वहाँ की देश इसे भूल सके। ऐसे ही उन्नीस सौ बासठ में हुआ था। 1960 में माओ के खिलाफ वहाँ आंतरिक विद्रोह की संभावना हो रही थी। माओ ने इसका फ़ायदा उठाते हुए बासठ की लड़ाई थोप दी भारत के ऊपर और अक्साई चीन का एरिया कब्जा कर लिया। उसी समय इसने ताइवान के इसे क्या नाम है, अरुणाचल प्रदेश को अपना दक्षिणी तिब्बत कहता था। ऐसा नेहरू के समय हुआ था। अभी यहाँ पर शी जिनपिंग शी जिनपिंग जो है, इसके समय भी बहुत तेज़ी से विरोध हो रहा है। China में शी जिनपिंग के खिलाफ बहुत तेज़ी से बगावत हो रही है। इसने भी वही सहारा लिया जनता का ध्यान भटकाने के लिए। इसने भी भारत से लड़ाई थोपने के लिए कई बार से उत्साह वाले काम किए हैं। अभी हाल में इसने तवांग में घुस गया। अरुणाचल प्रदेश का जगह है तवांग घाटी। तवांग में जहाँ बोमडीला दर्रा भी है, तवांग जिला में है। वहाँ पे चाइनीज़ सैनिक ऊपर आने लगे भारतीय पोस्ट पर। भारतीय सैनिकों ने ले डंडा मार के कपार फाड़ दिया सब चाइनीज़ सबका। एक भी भारतीय को किसी भी तरह की गंभीर चोट नहीं आई है, ना ही कोई भारतीय सैनिक शहीद हुआ है। ये हमारे रक्षा मंत्री का खुद का संसद में दिया हुआ स्टेटमेंट था। और वहीं चाइनीज़ मीडिया इस पर एकदम चुप है। जब चाइनीज़ पिटाते हैं सब ना तो एकदम चुप हो जाते हैं सर। आपको याद होगा जो जून 2020 पिटाया था, छह महीना बाद बोला था कि हाँ हम लोग पिटा गए। वो सब इतनी इतनी होता है, सब आके भाज रहा था, सब मार यहाँ पे लाठी लाठी का पार फाड़ दिया सब चाइनीज़ सबका। China वहाँ से भाग निकला और अभी China कुछ नहीं बोल रहा है। अपनी जनता का ध्यान भटकाने के लिए ये कभी ताइवान के ऊपर अटैक करता है, कभी ये भारत की ओर। अभी इसके जो फाइटर जहाज़ थे सब, वो कई कई बार उत्तराखंड के पास में मंडराने लगे सब। उत्तराखंड के पास मंडराने के भी कई रीजन है। उत्तराखंड में अभी भारत और अमेरिका की सेना यहाँ बहुत करीब नंदा देवी पर्वत के पास आकर China के पास युद्ध अभ्यास की। इसीलिए वो अपने ड्रोन जहाज़, ड्रोन को और उसने सबसे बड़ा जो बमवर्षक जहाज़ बनाया है एस ट्वेंटी एस ट्वेंटी, ये बमवर्षक जहाजों को भारत के सीमा के पास उड़ाते रहता है। तो भारतीय सेना भी अपनी वायु से एयरफोर्स को तुरंत एक्टिवेट कर देती है और वायु एयरफोर्स भी ऊपर से जाके वार्निंग देने लगती है और कि अगर इधर की ओर आओगे तो तुम्हारा भी इलाज कर दिया जाएगा बढ़िया से। China को पता चल गया है कि भारत की अब विदेश नीति जो है काफी एग्रेसिव हो गई और ये होना भी चाहिए। हमें अपने दुश्मनों को पहचानने में क्षणिक भी देर नहीं करनी चाहिए। एयर इंडियन एयरफोर्स अब काफी तेजी से China का मुकाबला करने लगती है। China के साथ समस्या ये है कि यहाँ पे तिब्बत है। तिब्बत का पठार इतना ऊँचा है कि यहाँ पे कितना भी बेहतरीन जहाज़ दे दीजिए, कितना भी बेहतरीन जहाज़, वो अपने फुल कैपेसिटी से नहीं उड़ सकता है, क्योंकि तिब्बत के ऊपर ऑक्सीजन की मात्रा बहुत कम होती है और किसी भी जहाज़ हो गया उसमें ईंधन जलने के लिए ऑक्सीजन की ज़रूरत ज़्यादा होती है। तो यहाँ कितना भी बढ़िया जहाज़ रहेगा, यहाँ से यहाँ आने में अपनी पूरी पावर नहीं लगा सकता है, जबकि भारत का जहाज़ तो इधर ही रखा हुआ है यहाँ पर, इसके लिए ज़्यादा उधर नहीं है, इसी को ज़्यादा दिक्कत आता है।
आपको पता होगा तिब्बत और हिमालय के ऊपर से कोई कमर्शियल जहाज़ जाते भी नहीं है सब यहाँ पे। तो इंडियन एयरफोर्स काफ़ी एग्रेसिव में इसमें आगे बढ़ रही है, लेकिन China इसे अन्य जगहों से घेरना चाह रहा है। पाकिस्तान के सहारे घेरना चाह रहा है, इधर मलक्का के सहारे, इधर तंजानिया के सहारे। तंजानिया के साथ इधर से मलक्का को इधर से, और ऐसे चारों ओर से China भारत को घेरना चाह रहा है। हालाँकि भारत भी इससे अब काउंटर अटैक के मूड में आ गया भारत अपने वायुसेना की ताकत को लगातार बढ़ा रहा है। एयर बेसेस को भारत बढ़ाया जा रहा है। अभी गुजरात में दीसा एयरबेस का शिलान्यास किया गया। यह एयरबेस बहुत ज़रूरी था। दीसा एयरबेस कहाँ है उससे पहले आपको पाकिस्तान के एयरबेस का आइडिया होना चाहिए। पाकिस्तान का इधर का एरिया है बलूचिस्तान। इधर उसके दुश्मन कम है है अफ़गानिस्तान है तो उसमें अफ़गानिस्तान के पास कोई उतना टेक्नोलॉजी ही नहीं है। और उसका ज़्यादातर एयरबेस अगर आप देखेंगे तो ये भारत की ओर मिलेगा। ये उसने पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर है, पीओके पे कब्जा कर लिया है यहाँ पे। अब यहाँ अगर आप ध्यान देंगे तो ये चाइन, पाकिस्तान के बहुत सारे एयरबेस है, जिसमें एक तो यहाँ शाहबाज एयरबेस इसका बहुत प्रसिद्ध है, यहाँ एफ़ सिक्सटीन जहाजें रहती हैं। शाहबाज एयरबेस, सुकूर एयरबेस, यहाँ पर मीरपुर एयरबेस मीरपुर एयरबेस। ये तीन एयरबेस पाकिस्तान के बहुत ही फ्रंट लाइन की एयरबेस है भारत को आगे की ओर काउंटर करने के लिए। और एक कश्मीर के पास में आया स्कार्दू एयरबेस। ये एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछते हो भैया, स्कार्दू एयरबेस कहाँ? पीओके में ही है स्कार्दू। तो कुछ जगह जो है ना करंट में जब फ़ेमस हो जाते हैं तो उससे कुछ कुछ क्वेश्चन पूछता है, इसलिए याद रखना है आपने। तो यहाँ मीरपुर एयरबेस, सुकूर एयरबेस और यहाँ शाहबाज एयरबेस, यहाँ पर इन एयरबेस से भारत में अंदर तक हमला किया जा सकता था। इसको काउंटर करने के लिए जोधपुर में फलोड़ी एयरबेस था, गुजरात के कच्छ में नलिया एयरबेस था, तो ये यहाँ से इसे काउंटर किया जा सकता था, इसे काउंटर किया जा सकता था। लेकिन अभी पीएम मोदी ने यहाँ पर एक दीसा एयरबेस का उद्घाटन किया। दीसा एयरबेस जो है अब यहाँ से और अंदर तक काउंटर अटैक किया जा सकता है। तो ये एयरबेस भारत के लिए बहुत जरूरी है, क्योंकि हमको हर तरह से काउंटर अटैक के लिए रेडी रहना है, क्योंकि China लगातार पाकिस्तान को सपोर्ट करते जा रहा है। तो ये एयर एयरबेस जरूरी है। भारत अब अपने जितने भी एयरबेस हैं उसको, उसमें जो जहाज़ों को रखने के लिए बंकर है उसे अब नए मॉडल से अपग्रेड कर रहा है। उसका नाम है next generation hardened aircraft shelter. ये इतने मज़बूत होते हैं कि रनवे के बाद जहाज़ को अगर इसमें ले आ देते हैं तो इसके ऊपर हज़ार किलो का भी बम गिरा दिया जाता है ना, इसको कोई असर नहीं होता है। इसकी टेस्टिंग हो चुकी है। देखिए ये जहाज़ इसी के अंदर था, ये जहाज़ इसके अंदर था, इसको रख के तोड़ा है सब, ये ऊपर वाला ब्लास्ट हो गया है, जहाज़ चुपचाप निकल के चला गया। तो ये भारत इसको बहुत तेजी से अपने हर एक एयरबेस में इसको ला रहा है, ताकि जहाज़ जो है एयरबेस पे भी सेफ रह सके, ताकि युद्ध की स्थिति में काउंटर अटैक किया जा सके। भारत इसको बहुत भली भांति से समझ गया है कि अब हम लोगों को एग्रेसिवली आगे बढ़ना पड़ेगा, क्योंकि China लगातार हमें घेरते आ रहा है। इसलिए भारत ने अपने यहाँ, ये तो हो गया अफगानिस्तान, अफगानिस्तान के लोगों को भारत से बहुत लगाव रहता है, तो भारत अफगानिस्तान भारत में रिलेशन अच्छा है, लेकिन पीओके कब्जा करने की वजह से डायरेक्ट कनेक्शन नहीं है। यहाँ पर है आपका तजाकिस्तान, ये तजा, ताजिकिस्तान जो जगह है, यहाँ पर भारत दो ठो एयरबेस ले रखा है। यहाँ से हम China के लिए भी काउंटर अटैक कर सकते हैं, यहाँ से पाकिस्तान के डीप एरिया में भी काउंटर अटैक कर सकते हैं। दो दो एयरबेस है यहाँ पर, एक का नाम है ऐनी एयरबेस और एक का नाम है फारखोर एयरबेस। तो ये दोनों एयरबेस ताजिकिस्तान में, फारखोर और ऐनी एयरबेस, इससे हम लोग China के एरिया में काउंटर अटैक और पाकिस्तान में कर सकते हैं। ये सबसे ज़्यादा काम कब करेगा? China यहाँ पे सड़क बना रहा है CPEC, China Pakistan economic corridor. इसको इधर से तो अटैक करता ही हो सकता है, इस एयरबेस के थ्रू यहाँ से भी अटैक किया जा सकता है। इसलिए भारत को अब रेडी रहना है, क्योंकि China में अगर ज़्यादा विवाद होगा तो पक्का किसी ना किसी से उलझेगा, तो उधर या तो उलझेगा ताइवान ताइवान से, नहीं तो इधर उलझेगा भारत से। इसलिए सतर्क रहना है। हम लोग के लिए भी एक तरह का ये लिटमस टेस्ट है। हालाँकि भारत बहुत तेजी से अपने कदम आगे बढ़ा रहा है, लेकिन China का सोच क्या है, वो सिल्क रूट के माध्यम से भारत को घेरना चाह रहा है। लेकिन China की टेंशन क्या है, वो मलक्का के पास से यहाँ से भारत को, ये उसके लिए सबसे बड़ी समस्या है, क्योंकि मलक्का के पास भारत बहुत स्ट्रांग है। यहाँ पर हमारा अंडमान निकोबार है, ये अंडमान निकोबार में हमारी तीनों सेना रहती है, थल सेना, वायुसेना, नौसेना। साथ ही यहाँ नीचे में कोकोस आइलैंड है, कोकोस आइलैंड। China यहाँ से या तो मलक्का से होके निकलेगा या तो सुंडा से होके निकलेगा। अगर मलक्का से होके निकलेगा तो अंडमान निकोबार में कुछ आएगा, और अगर सुंडा से होके निकलेगा तो कोकोस में कुछ आएगा। देखिए कोकोस आइलैंड हमारा नहीं, देखिए कोको अलग है, कोको आइलैंड म्यांमार के पास है, हम ही लोग का था, नेहरू ने गिफ्ट दे दिया यहाँ पे। ये कोकोस आइलैंड जो है ये ऑस्ट्रेलिया का है, लेकिन ऑस्ट्रेलिया से हम लोगों ने समझौता कर रखा है कि एक दूसरे के बेस का इस्तेमाल करने के लिए, तो इसका इस्तेमाल हम लोग कर सकते हैं यहाँ से काउंटर करने के लिए। इसलिए China को पता है कि इस एरिया में हम कुछ नहीं कर सकते हैं, इसलिए China मलक्का को अपने डेलिमा दुविधा समझता है, मलक्का डेलिमा। इसलिए वो डायरेक्ट इस एरिया से समुंदर से घूम के नहीं आना चाहता है, वो डायरेक्ट सड़क के माध्यम से अपने सामान को यहाँ लाता है और इस रास्ते से निकल जाता है। यहाँ पे उसने बहुत बड़ी सड़क बना रखी है, इस सड़क के चारों ओर फैक्ट्री, पेट्रोल पंप, हॉस्पिटल्स, अलग अलग चीज़ों को खोल रखा है। इसका नाम है सीपीईसी। सीपीईसी को काउंटर करना भी बहुत जरूरी है, जो ग्वादर पोर्ट से जुड़ता है। यहाँ पर सीपीईसी के लिए यहाँ पर हमको एनी एयरबेस और फारखोर एयरबेस यहाँ से काउंटर कर देंगे, और यहाँ ईरान का चाबहार बंदरगाह हम इसे काउंटर करके आइसोलेट कर सकते हैं। इसलिए रेडी रहने के लिए जरूरी है। हालाँकि भारत के पास इसके अलावा भी बहुत सारी संभावना है। यहाँ पर China इतना तेजी से एक्सपांड किया कि अफ्रीका का देश है जिबूती, जिबूती में इसने अपना एक सैन्य अड्डा ले लिया। अब जिबूती समुद्र का इतना पतला रास्ता है कि अगर यहाँ स्वेज नहर से कोई भी जहाज यूरोप से आएगी तो उसे जिबूती से जाना ही पड़ेगा, और जिबूती पे उसने एक भाड़े पे सैन्य अड्डा ले लिया यहाँ पे। लेकिन अच्छी बात यह है कि जहाँ इसने सैन्य अड्डा लिया है वहाँ से थोड़ी ही दूरी पर फ्रांस का भी सैन्य अड्डा है, और हमारा और फ्रांस का समझौता है कि हम एक दूसरे के सैन्य अड्डे का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ ही पैसा दे के सैन्य अड्डा ले रहा है, भारत वहाँ ऐसे ही पहुँच सकता है। इसके अलावा जरूरी है भारत सरकार को कि यहाँ पे यमन में अभी अशांति फैली हुई है। यमन का यह सोकोत्रा आइलैंड भारत के लिए एक वरदान साबित होगा, क्योंकि अगर हमारा सोकोत्रा आइलैंड पर अब अगर प्रेजेंस बन गया तो यहाँ से हम ग्वादर बंदरगाह को काउंटर कर सकते हैं, यहाँ से हम जिबूती को काउंटर कर सकते हैं और यहाँ से हमारी सप्लाई लाइन को भी कोई नहीं रोक सकता है। लेकिन अभी यमन के जिबू सोकोत्रा आइलैंड पर किसी का ध्यान नहीं गया है। यहाँ पे करना चाहिए, सरकार को आगे बढ़ना चाहिए। China ने इतना ज़्यादा मात्रा में लोन दे रखा है अफ्रीकी देशों को कि उन्हें अपने कर्ज के जाल में फंसा लिया और इस जाल में फंसाया बढ़िया से तंजानिया को। तंजानिया जो है, इसका एक जंजीबार द्वीप है जो दुनिया में सबसे ज़्यादा लौंग के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। तंजानिया के सभी समुद्री तटों को China मांग रहा है कि हमको दे दो लीज पे, ये सारे समुद्र तट पे हम अपने बंदरगाह बनाएँगे। और आपको पता है कि China अगर बंदरगाह बना दिया तो वहाँ अपनी पनडुब्बी नौसेना की जहाज़ों को लाएगा। हम लोगों की लाख कोशिशों के बावजूद China का जहाज़ यहाँ पर अपना लंगर डाल ही दिया। इसलिए इसे काउंटर करने के लिए भी भारत के पास कई सारे द्वीप हैं। सेशल्स का द्वीप एजम्पशन आइलैंड जिसमें भारत अपना मतलब बेस बनाने वाला है, सेशल्स में यहाँ पर है, मॉरिशस में एगलीगा द्वीप है। ये दोनों द्वीप यहाँ से काउंटर अटैक के लिए यहाँ पर अवेलेबल हो सकते हैं। तो कहने का सेंस ये है कि भारत को पहले से अब रेडी रहना चाहिए, क्योंकि China में जहाँ उथल पुथल होगा तो शी जिनपिंग अपने देश की जनता का ध्यान अपने ओर से हटाने के लिए वो कि या तो ताइवान की ओर हमला करेगा या तो फिर भारत की ओर। हालाँकि भारत की ओर करेगा नहीं, अब उसको पता है कि बासठ नहीं रह गया, यहाँ पे आदमी दौड़ा के मारेगा उसको। हालाँकि युद्ध में अब अगर देखेंगे तो वर्तमान परिदृश्य में कई सारी चीजें चेंज हो गए हैं। यूक्रेन युद्ध में ड्रोन ने पूरी तरह से कंप्लीट सिनेरियो को ही चेंज कर दिया। तुर्की जैसा देश ड्रोन के मामले में, ईरान जैसे देश ड्रोन के मामले में बहुत तेजी से आगे बढ़े हैं। तुर्की का कौन सा ड्रोन यूक्रेन में तबाही मचाया और रूस जैसे शक्तिशाली देश को ईरान से क्यों ड्रोन मंगाने पड़े, इसे भी हम लोग समझेंगे। उससे पहले आप लोग को सूचना भाई यूपीएससी वाले बैचों के लिए, देखिए बहुत सारे लड़के आप लोगों को हम बताए भी थे यूपीएससी के लिए जू, जून में ही हम आपको अनाउंस किए थे कि यूपीएससी बैच आएगा जून में। लेकिन यूपीएससी बैच सबसे बेहतर बन सके, इंडिया में वर्ल्ड क्लास के टीचर्स का सिलेक्शन हो सके, इसलिए काफ़ी डिले हो गया था इस मैटर को लेकर। लेकिन अब बहुत अच्छे अच्छे टीचर जुड़ चुके हैं हम लोग के साथ। हिस्ट्री के लिए मणिकांत सर हैं, आपके पॉलिटी के लिए राजेश मिश्रा सर हैं, और भी बहुत सारे टीचर हैं हम लोग के। एक एक करके अब हम लोग सबके बारे में जानते चलेंगे। यहाँ पर यूपीएससी के बैच में जितने लड़के इनरोल नहीं हो पाए थे, अब आप लोग इनरोल हो जाएँगे, ताकि जो लड़के ऑलरेडी एप्लीकेशन में पढ़ रहे हैं वो इनरोल हो चुके हैं। तो यूपीएससी वाले बच्चे आप लोगों के लिए बहुत कम में फी है, पचहत्तर सौ में। ये हो सकता है कि कुछ आठ हज़ार के आसपास या फिर इसी में रहेगा, इतना फीस है। सबसे कम फी, एकदम क्वालिटी वाइज सबसे बेहतरीन रखा गया इसको। इसमें आपका पीटी और मेंस सभी को कवर कराया जाएगा, जैसा कि आपको वादा किए थे कि हम लोगों को यूपीएससी के सेक्टर में बहुत आगे काम करना है। ये ज़रूरी भी है क्योंकि हिंदी मीडियम के लड़के जो गांव के पृष्ठभूमि के थे, बड़ी फीस की वजह से वो पढ़ाई नहीं कर पाते थे। मेरी भी मजबूरी थी, एप्लीकेशन में उतना जगह नहीं था, जिस वजह से हमको एप्लीकेशन के लड़कों को बोलना पड़ा। फिर आप लोग यूट्यूब परिवार आपको कैसे छोड़ सकते हैं हम, तो आप लोग को भी कर रहे हैं। तो गांव का जितना भी लड़का है, जिन लोगों को अब दिल्ली जाने के लिए पैसे नहीं थे, अब वहाँ गाँव तक में आपको अब शिक्षा दी जा सकती है। तो अभी ये है आपका, ये जितना जल्दी इसमें इनरोल हो जाएंगे लोग उतना जल्दी क्लास हो जाएगा, क्योंकि एप्लीकेशन वाले ऑलरेडी इनरोल हो गए हैं तो उनको दो दिन हम रोक लेंगे। संडे को आप दोनों लोग को दोनों, जैसे उनका पहले से एडमिशन हो गया, आप लोगों को इधर चार दिन टाइम देते हैं, फिर संडे से हम दोनों का क्लास एक साथ चालू कर देंगे। तो जो लोग एप्लीकेशन पे ऑलरेडी जुड़ गए हैं, उन लोगों का क्लास संडे तक के लिए थोड़ा सा डिले किया गया ताकि इन लोगों को भी एक साथ जोड़ के क्लास को आगे प्रोसीड किया जा सके। तो संडे से तक आप लोग को टाइम है, आप यूपीएससी में जितने नए लड़के हैं जुड़ेंगे और एक एक करके आपको सारे टीचर से हम इंट्रोड्यूस कराते रहेंगे। आप लोगों को भी बहुत मजा आने वाला है। अब यूपीएससी में क्या है कि अब फीस कम होने की वजह से बहुत नॉर्मल फीस कर दी है। पहले आप जाएंगे तो दो ढाई लाख रुपए फीस पड़ती है दिल्ली में। आप वैसे ही टीचर्स हैं जो दिल्ली में हैं, उन्हीं लोगों से एकदम बेहतरीन मार्गदर्शन में आप लोग शिक्षा लेंगे। और अब जो कहा जाता था हिंदी मीडियम के लड़कों का रिजल्ट नहीं होता था, तो अब बहुत सारे ऐसे लड़के थे जो गरीबी की वजह से नहीं शिक्षा ले पाते थे, अब उन लोगों के लिए भी एक मौका है। तो I hope आप इसको समझे होंगे। अब एक एक करके हम आपको यूपीएससी के शिक्षक लोगों से मिलाते रहेंगे। आप लोगों से भी कहते हैं मन लगा के पढ़ाई कीजिएगा, माँ बाप का सपना पूरा कीजिए, देश बदलिए और कोशिश कीजिए कि जब अधिकारी बने तो एकदम जमीनी लेवल पर काम करें ताकि देश आगे बढ़ सके। I hope आप इसे समझे होंगे। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद।